नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है दोस्तों, आप सभी को बता दें कि कलेजा हाथ में आ जाएगा, यह सच्चाई सुनकर कल से आप सभी के जीवन काल में खुशी का ढोल चारों तरफ बजाने वाला है, और आने वाले तीन दिनों तक लगातार खु प्राप्त नहीं हुआ था। और कल से आपको अपने जीवन काल में कुछ क्षेत्रों में कार्य करने की आवश्यक्ता है। दोस्तों जानते हैं इन सब समस्याओं के लिए ना तो आपका भाग ये खराब है और ना ही आप जिम्मेदार है। इन सब समस्याओं के लिए जिम्मेदार तो कोई और ही है और ये गुप्त रहस्य हम आपको आगे पता नहीं चाह रही है। दोस्तों हम जानते हैं कि आप मन से भी बड़े ही सच्चे और बड़े ही अच्छे इनसान हैं। आप जान बूच कर किसी को पीड़ा नहीं पहुँचाना चाहते हैं। लेकिन फिर भी आपके करमों से किसी ना किसी को चोट अवश्य पहुँच जाती है। आप भले ही किसी के लिए अच्छा करने का प्रयास कर रहे हो। लेकिन आपके प्रयास दूसरी दिशा में चले जाते हैं। जूज रहे हैं तो अब चि़न्ता करने की कोई बात नहीं है, दोस्तों हम आपको ऐसी जानकारी देने जा रहे हैं जिसे जानने के बाद आप अपनी हर समस्या से मुक्त हो जाएंगे, इस बात का वादा करते हैं, हम आपसे तो चली दोस्तों बात करते हैं, उन सब परिशानि के कारणों के बारे में। पसंद आती है तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक भी अवश्य करते हैं तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं तो हम आपको बता दें कि आपकी कुंडली में 21 से ग्रह हैं जो यदि आपके लिए नीच के रहेंगे या कमजोर अवस्था में रहेंगे तो आपको हमेशा प प्रवेश कर जाएगा जी हां दोस्तों ये दो ग्रह कौन से हैं और इनी ग्रहों की स्थिती के बारे में आप कैसे पता लगा सकते हैं कि आपके जीवन में ये ग्रह नीच के हैं या उच्च के हैं यदि नीच के हैं तो आपका स्टोर से हमेशा पेडित रहेंगे हम एक किस करके हर एक बात को विस्तार से बताएंगे कि कौन से ग्रह से क्या कश्ट मिलेंगे और उस ग्रह का तोड क्या है निवारन क्या है उपाय क्या है जी हां दोस्तों तो वीडियो में बनी रही है हमारे साथ हम आपको सारी जानकारी विस्तार से बताने जा रहे हैं जी हां दोस्त या तो है ही नहीं, और यदि हैप्पी तो इतनी कम है, कि आपके खर्चों के लिए पूरी नहीं पड़ती है, जिससे आप मानसिक तोर पर हमेशा परेशान रहते हैं, उन जनों से भरी रहती हैं, अपने खर्चे पूरे कर ना कर पाने की वजह से. बड़ी समस्याओं से घिरे रहते हैं, इधर आपको करजी ने भी परेशान कर रखा है, जी हाँ, दोस्तों दोनों समस्याएं एक जैसी ही हैं, चाहे वह करजे की समस्या हो या आमदनी कम होने की समस्या को दूसरी समस्या, आपके जीवन में यह है कि लोग आपको हमेशा गलत ही समझते हैं जी हां दोस्तों आप चाहे उनके लिए कितना ही अच्छा करने का प्रयास करें चाहे उनके लिए तनमंधन से हाजिर हो जाए तब भी लोग आपके काम में खोट निकाल ही देते हैं और अंत में आपको बुरा ही हासिल होती है या यूं कह सकते हैं कि आप रिष्टे नतों के मामले में बड़े ही दुर्भाग्य साली इंसान हैं जी हां दोस्तों आप लोगों के साथ हर रिष्टा बड़ी ही इमानदारी के साथ निभाना चाहते हैं लेकिन पता नहीं क्यों कुछ ऐसा हो जाता है कि आपका रिष्टा खराब हो जाता है आपका दिल तूट जाता है चाहे रिष्टा कोई भी हो चाहे वह आपके गर परिवार में यहां तक कि आपके जीवन साथी के साथ या प्रेमी के साथ रिष्टा हो। हर एक रिष्टे में समस्या यही है कि कमी आपकी तरफ से कोई भी नहीं होती। फिर भी परिस्थितियां कुछ इस प्रकार की बन जाती हैं कि आपकी ही कमी साबित हो जाती है और फिर आपको ही दोश लग जाते हैं जबकि आप दिल से बिलकुल भी नहीं चाहते थे कि सामने वाले इंसान को किसी भी प्रकार की पीडा को तो मूल रूप से आपके पास दो दोषी तरीके की समस्याएं ही हैं जाने जा रहे हैं कि वह कौन सा ग्रह है, जो आपके काम धंधे में रुकावट खड़ी कर देता है, आपकी नौकरी भी ठीक से नहीं चलने देता है, आप कितनी ही मेहनत करें, लेकिन आपको अपने घर में पैसा लाने नहीं देता है, और यदि पैसा आ भी जाता है, तो वह क जी हाँ, दोस्तों, उस ग्रह का नाम है, बुध्ध ग्रह, जी हाँ दोस्तों, एक ऐसा ग्रह है, जो आपकी आमदनी के लिए जिम्मेदार होता है, जी हाँ, दोस्तों, वैसे तो धन की देवी लक्ष्मी होती है, और धन के रक्षक या राजा कहे कबीर को माना जाता है, लेक इस मार्ग से ये भी तो आपके लिए जानना अवश्यक है, धन तो किसी ने किसी व्यापार के माध्यम से ही आपके पास आएगा या नौकरी या फिर किसी और प्रकार के निवेश आदी से ही आपके पास धन आएगा, तो यदि इसका गरह कमजोर है या व्यापार बिजनस का अगर है कमजोर है तो फिर धन आपके पास आना भी चाहेगा तो आ नहीं पाएगा जी हाँ दोस्तों तो धन की पूजा करने से कोई लाब नहीं मिलेगा चाहे आपको वीर की पूजा करें चाहे मातालक्षमी की पूजा करें आपको इसका कोई भी लाब प्राप्त हो नहीं प तो आप उस पानी को लाएंगे कैसे समझने वाली बात है तो दोस्तों हम आपको बता रहे हैं कि धन को अपने घर में लाने का माध्यम से कोई व्यापार नौकरी यह कोई रोजगार होगा और रोजगार का ग्रह बुद्ध होता है तो आपकी जीवन में बुद्ध निश्चित तोर पर कमजोर है नीच का है जो आपके जीवन में आर्थिक समस्याओं का मुख्य कारण है जी हाँ दोस्तों आपके पास धन की कोई कमी नहीं है लेकिन आप अपने घर मिला नहीं पा रहे हैं आपके प्रयासों में भी कोई कमी नहीं है आप पर ही महनती और पर ही तू दूर दृष्टी रखने वाले इंसान है जी हाँ दोस्तों आप अपने जीवन में बड़े बड़े लक्ष बनाते हैं उन्हें हासिल करने के लिए बहुत महनत भी करते हैं आप कभी-कभी तो ऐसे कारे कर जाते हैं जो लोगों की बौधिक शमता के बाहर है लोग अचमभे में पड़ जाते हैं फिर भी आप निर्धन के निर्धन ही रह जाते हैं छोटे-छोटे लोग, कम बुध्धी वाले लोग आपके सामने देखते देखते आगे बढ़ जाते हैं उन्हें देखकर आपको ऐसा लगता है कि आप में क्या कमी है आपके अंदर हैं कौन सा ऐसा देश है कि इस जैसे मूर्ख इंसान आगे निकल रहे हैं और आप जैसा बुद्धिमान मेहनती इंसान पीछे खड़ा है लेकिन अब आपको परेशान होने की आवश्यक्ता नहीं है हमने आपको बता दिया कि व्यापार और आमदनी का बुद्ध को माना गया है तो यदि आप खुद को प्रसन्न करने का उपाय कर ले वह तो मजबूत कर ले तो आपकी आमदनी के स्रोत हो खुल जाएंगे फिर हमें लक्ष्मी आपके घर में लाने से कोई रोक ही नहीं सकता छोटा सा भी काम शुरू करेंगे तो आपको तमाम तरीके की उसमें से लाभ प्राप्त होने लगेंगे और आपका घर धन धानने से भर जाएगा ये हमारा वादा है आपसे तो आगे वीडियो में हम बात करेंगे कि खुद को मजबूत कैसे किया जाए अब आप समझ चुके होंगे कि आप धनवीर क्यों है आपके पास धन की समस्या हमेशा बनी क्यों रहती है आप हमेशा करजे में क्यों बने रहते है क्यों आप अपनी इन समस्याओं से छुटकारा प्राप्त नहीं कर पा रहे जबकि आप माता लक्ष्मी की भी पूजा करते है सारे पूजा पाठ अब बड़े विधी विधान के साथ करते है तब भी आप सुखी नहीं है आप परेशान है दोस्तों आपको इसका राज आज पता चल गया है अब हम बात करते हैं कि दूसरा कौन सा ग्रह है जिसने आपको बरबाद कर रखा है जी हाँ दोस्तों और उस ग्रह का नाम है मंगल ग्रह मंगल ग्रह के बारे में बात करते हैं कि यह कैसे आपको बर्बाद करके बैठा है जी हाँ दोस्तों मंगल ग्रह है वे हमारी बौधिक शमता पर प्रभाव डालता है हमारे रिष्टे नातों पर प्रभाव डालता है जी हाँ दोस्तों आप बहुत मेहनत करते हैं बहुत प्रयास करते हैं फिर भी आपके प्रयास रंग नहीं लाते हैं जिससे आपके मन में उत्पन्न होने लगती है क्रोध धीरे धीरे जमा होने लगता है और जाहिर सी बात है कि आप क्रोध को जब ज्यादा इकठा हो जाएगा तो निकलने के लिए रास्ता धोने की और आपको जरूर करना ही पड़ेगा एक दिन वह क्रोध ऐसी जगे होता है जहां नहीं होना चाहिए यानि कि आपके घर परिवार में आपके रिष्टे नातों में आपके प्रेमियों से आप एक दम से क्रोध कर दियाते हैं कि तुम फट पड़ते हैं और उसी स्थिती में आपके प्रेमी जान आपसे दूर हो जाते हैं आपके रिष्टे खराब हो जाते हैं तो हम ये नहीं कहना चाह रहे हैं कि आप बौद धिक तौर पर कमजोर हैं। लेकिन रिष्टे नातों को संभाल कर रखने के लिए जो ग्रह जिम्मिदार है वह मंगल है और मंगल आपका कमजोर है। इसी वजह से आपकी रिष्टे नात देने से मना कर दिया तो जीवन भर की बुराई हो जाती है और 20 बार जो आपने उधार दिया उसका भी करा कराया मिट्टी में मिल जाता है जी हां दोस्तों तो ऐसा ही कुछ आपके साथ भी हो हो रहा है आप किसी भी रिष्टे को निभाने के लिए बड़ी जी जान से प्रया ये कुछ ऐसा बरताव कर देते हैं जिससे आपकी जीवन भर का वह रिष्टा इस न किसी रूप में आपसे दूर हो जाता है जी हां दोस्तों में इसके लिए जिम्मेदार है मंगल दोस्तों मंगल के दुश प्रभाव को आप इस तरह समझ सकते हैं कि यदि किसी जातक की दुख प्राप्त नहीं हो पाता है मंगल दोश बहुत ही खतरनाक होता है ये किसी भी रिष्टे को स्थाई होने नहीं देता है जी हां दोस्तों तुम मंगल ग्रह को आप अपने पक्ष में कैसे करेंगे इसके उपाए हम वीडियो में आगे आपको बताने जा रहे हैं तो वीडियो में बनी रहे और सारी बातों को ध्यान से समझने का प्रयास करें तो दोस्तों आपने अब तक यह जान लिया कि आपके जीवन में जो समस्याएं चल रही हैं उन समस्याओं के मुख्यकारक कौन है और किस वजह से आप अभी तक पीडित चल रहे हैं तो अब एक- करके बात करेंगे किन दो ग्रहों को आप अपने पक्ष में कैसे कर सकते हैं इन्हें उसका कैसे बना सकते हैं जी हां दोस्तों आप बिलकुल परेशान ना हो हम आपको ऐसे शर्तियां उपाये बताएंगे जिन्हें जानने के बाद कुछ समय तक करने के बाद धीरे धीरे आ और आपके जीवन में खुश हाली आने लगेगी। जी हाँ, दोस्तों, हमारे जीवन में हम तमाम तरह के प्रयास करते हैं। अपने जीवन को सुन्दर और सफल बनाने के लिए लगातार लगे रहते हैं, मेहनत करते रहते हैं। लेकिन परिणाम सबको एक जैसी नहीं मिलते हैं। जी हाँ, दोस्तों हैं, ऐसा इसलिए होता है कि सब कुछ ग्रहों की चाल पर निर्भर करता है। यदि हमारे ग्रह हमारे पक्ष में रहेंगे, तो एक भिखारी भी राजा बन सकता है, और यदि ग्रह पक्ष में नहीं है, विपरीत हो गए या नींद के हो गए, तो एक राजा भी कब भिखारी बन जाएगा, उसे पता तक नहीं चलेगा। जी हाँ, दोस्तों, ये होती है ग्रहों की शक्ति, तो यदि आप ग्रहों की स्थिती को जानते हैं, पर विश्वास रखते हैं जो कि आपको रखना ही चाहिए, क्योंकि आप ग्रहों से ज्यादा शक्तिशाली नहीं हो सकते। हम पूजा पाठ भी करते हैं, तो नव ग्रह, शानती और स्थापन अवश्य करते हैं कि हमारी पूजा पाठ भी सफल हो जाए। हतार उपाय करते चले और जीवन में धीरे-धीरे काम्याभी हासिल करते चले। जी हाँ दोस्तों, अब बात करते हैं, सबसे पहले बताएं, ग्रह है यानि बुद्ध के बारे में तो खुद को हम मजबूत कैसे बना सकते हैं, तो दोस्तों, बहुत खूब माल और व्यापार का रक्षक स्वामी ग्रह माना गया है। जी हाँ दोस्तों, आपको, समझना है कि पुत्र की चाल क्या होती है। बुध का स्वभाव कैसा होता है, तो बुध का स्वभाव बड़ा ही सौम्य और सरल होता है। बुध को प्रसंण करने के लिए अपने पक्ष में करने के लिए बहुत महनत करने की आवशक्ता नहीं है बुध का प्रियरंग हरा है और प्रियधातु कौन सा है तो आपको क्या करना है कि बुधवार के दिन भगवान गणेश के मंदिर जाना है और वहाँ बांस की हरी घास जो होती है जिसे धूप कहते हैं उसके छोटे छोटे इगायरह गठर बनाने है जी हाँ दोस्तों याद रखना जिसमें की साथ या इगायरह घास की पत्तियां तभी हूँ ऐसी आपको इगायरह गठर बनाने है जी हाँ, दोस्तों और भगवान गणेश को भोग चढ़ाना है लड़ूओं का भोग चढ़ाएं और उसी के साथ भगवान गणेश के चरणों में इगायरह दूद की जो गठर आपने बनाई हैं, अपनी मनों कामना बोलते हुए उन इगायरह कठनों को वहाँ चढ़ाते हैं जी हाँ, दोस्तों, उसके बाद पूरे सच्चे मन से भगवान गणेश को अपनी समस्याएं बताएं मन ही मन बताएं जी हाँ, दोस्तों, जब भी हम किसी दिव्यशक्ती के पास जाते हैं तो पूरे मन से और पूरे भाव के साथ जाना चाहिए तो आप अपने सच्चे मन से अपनी हर एक समस्या भगवान गणेश को बताएं और उसके बाद आप घर वापस आ जाएं और हो सके तो हरे रंग की चीजें दान करने की कोशिश करें जैसे हरा रुमाल किसी को दान कर दें या फिर गाए को हरी घास खिला दें और शाम के समय कहां से की थाली में कुछ सीधा जाने की फांसी की थाली में गेहूं का आटा, चावल और दाल और साथ में थोड़ी पैसे यानि की दस रुपए का सिक्का या पांच रुपए का सिक्का पंडित जी के घर पहुँचा दे इसी सीधा बोलते हैं जी हाँ, दोस्तों इस उपाय को आपको इगायरह बुधवार करना है इसके बाद आप देखेंगे कि जैसे ही आप इस उपाय को करना शुरू करेंगे धीरे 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 आपके व्यापार में तरक्की होनी शुरू हो जाएगी यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में आपकी जिम्मेदारियां बढ़ने लगी आपकी पदोन्नती के आसार बनने लगेंगे आपके उच्च अधिकारी आपसे प्रसन्न रहने लगेंगे वही कार्य जिसकी इज़त नहीं होती थी उसी कार्य को करने पर आपको सम्मान प्राप्थ होने लगे लोग आपके काम की एहमियत को समझने लगेंगे चीजें वही रहेंगे लेकिन लोगों के नजरिये बदल नहीं लगेंगे और यह प्रभाव होगा बुद्ध का दोश तो बड़ा ही चमतकारी प्रभाव होता है तो आपने उपाय अच्छी तरह से समझ लिया है यदि नहीं समझ पाया है तो वीडियो को दोबारा देख लें और इस उपाय को अच्छी तरह से याद रखें आपको केवल यही एक उपाय नहीं करना है आपको अपने मंगल को भी मजबूत करना है तो मंगल को मजबूत करने के लिए उपाय आपको बताते हैं तो दोस्तों मंगल का प्रतीक रंग लाल होता है मंगल का दिन मंगलवार ही होता है और मंगल के देवता हनुमान जी को माना गया है तो आपको मंगल को प्रसन करने के लिए बहुत ही सरल उपाय करने है यानि कि माथे पर लाल टीका लगाना है जेब में लाल रुमाल रखना है और मंगलवार के दिन आपको हनुमान जी के मंदिर जाकर गुड और चने का प्रसाद हनुमान जी को अवश्य चढ़ाना है और यही प्रक्रिया आपको कम से कम इगायरह मंगलवार तक तो रानी है जी हाँ दोस्तों लेकिन मंगल को प्रसन करने में आपको अपने स्वभाव में भी कुछ परिवर्तन करने की आवश्यक्ता रहेगी जी हाँ दोस्तों आपको जितना हो सके उतना क्रोध करने से बचना होगा जितना हो सके उतना क्रोध करने से बचना है याद रखना है दोस्तों किसी महिला का भूले से भी अपमान नहीं कर देना है किसी बुजर्ग इंसान का है या फिर किसी सफाई कर्मचारी का गलती से भी अपमान नहीं कर देना है मांस मदिरा का आपको सेवन नहीं करना है हनुमान जी का आपको नित्य ध्यान करना है और मंगलवार के दिन आपको हो सके तो वरत भी रहना है यदि आप नहीं रह सकते हैं तो केवल हनुमान जी के मंदिर में जाकर हनुमान जी की पूजा अर्चना अवश्च करें इतना करने से आपका मंगल मजबूत हो जाएगा और धीरे धीरे आप देखेंगे कि आपके गर से बाहर निकले तो लॉंग का एक जोड़ा अपनी जेब में रखकर अवश्य निकलना है जी हाँ दोस्तों तो इससे ये होगा कि हमारे जीवन में जो भी नकारात्मकता है नेगेटिव एनरजी है जिसने हमें घेर रखा है लोग उस नेगेटिव एनरजी को सोख लेती है जी हाँ दोस्तों जब आप घर से बाहर निकले तो लॉंग का एक जोड़ा अपनी जेब में रखकर अवश्य निकले इगायरह मंगलवार और इगायरह बुधवार तक जब तक पूर्ण ना हो जाए तब तक आपको लोग अपनी जेब में अवश्य रखनी है बस आप इन सुन्दर और प्रिया होते चले जाएंगे और धीरे धीरे आपका जीवन बड़ा ही खूबसूरत हो जाएगा। तो हमें ऐसा लगता है कि जैसे हमारे जीवन नर्क बन चुका है लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। दोस्तों यदि आप सारे योग और सहयोग को अच्छी तरह से समझते चलेंगे तो आपका जीवन बड़ा ही सुन्दर और मधुर हो जाएगा और ईश्वर में आपकी जानकारियां लाने के लिए बहुत ही अच्छा अंतिम करनी पड़ती है। बहुत ही महनत करने के बाद इतनी महत्वपूर्ण वीडियो हम आपसे पी के सामने लाते हैं और इसके बदले में हम आपसे कुछ नहीं चाहते हैं। बस आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें यही हमारा आप सभी से निवेदन है, हाथ जोड़कर प्रार्थना है तो अगर वीडियो को अंत तक देखें तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और जयमा भद्रकाली पूरे भक्ति भाव के साथ लिखना बिलकुल भी ना भूलना दोस्तों याद रखें। जिसके साथ हो माता भद्रकाली उसका कोई बाल भी बांका नहीं कर सकता है। मिलते हैं अगले ज्यानवर्धक वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद।